नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी और आप देख रहे हो हमारा खास कार्यक्रम भविष्यवाणी। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं pandit chandrashekhar sharma जी, जो आज आपको बताएंगे आपका आने वाला ये सप्ताह कैसा होने वाला है, क्या-क्या उपाय आपको करने चाहिए और किन-किन चीजों से आपको बचना चाहिए। pandit जी बहुत बहुत स्वागत है आपका।
ओम नमः शिवाय। नमस्कार। ध्येयं सदा परिभवग्नमभीष्टदोहं तीर्थास्पदं शिवविरञ्चिनुतं शरण्यं भृत्यार्तिहं प्रणतपाल भवाब्धिपोतं वंदे महापुरुषते चरणारविन्दम्। ओम नमः शिवाय।
चलिए pandit जी, अब शुरुआत करते हैं मेष राशि से।
जी, मेष राशि के जो जातक हैं उनको इस सप्ताह मन की दुविधा घटेगी और मन की संकल्प शक्ति बढ़ेगी। आसपास की यात्राओं का योग बनेगा। बहुप्रतीक्षित कार्य योजना का विस्तार भी होगा। छात्रों एवं बुद्धिजीवियों और अध्यापकों, सलाहकारों के लिए भी समय बहुत ही अनुकूल है। नौकरी पेशा लोगों का समय मध्यम रहेगा। सप्ताह के उत्तरार्ध में किसी कार्य को जल्दबाजी में करने से बचें। महिलाओं का अधिकांश समय धर्म आध्यात्म से जुड़े कार्यों में बीतेगा और परिजनों का पूरा सहयोग मिलेगा। प्रेम संबंधों में मजबूती आएगी। सेहत सामान्य रहेगी।
pandit जी, मेष राशि वालों को किसी भी तरह की अगर परेशानी होगी तो उसके लिए उन्हें क्या उपाय करना चाहिए?
जी, मेष राशि वालों को गुड़ एवं गेहूं का दान करना चाहिए एवं श्री हनुमान जी की दैनिक उपासना में हनुमान चालीसा का पाठ और बजरंग बाण का पाठ।
चलिए pandit जी, अब अगली राशि का रुख कर लेते हैं, वृष राशि का।
जी, वृषभ राशि के जातकों को यह सप्ताह घरेलू समस्याओं के बावजूद आपका चित्त शांत रहेगा और आप अपनी समस्याओं के समाधान खोजने में भी कामयाब रहेंगे। सप्ताह के मध्य तक परिस्थितियां अनुकूल हो जाएंगी और कमीशन से जुड़े कार्य करने वालों के लिए यह समय बहुत ही चुनौतीपूर्ण है। साझेदारी में काम करते समय चीज़ों को स्पष्ट करके चलाना बेहतर रहेगा। सप्ताह के उत्तरार्ध में संतान पक्ष से कोई सुखद समाचार भी मिल सकता है। इस दौरान किसी पुराने परिचित व्यक्ति से मुलाकात हो सकती है। नए संबंध बनाते समय पुराने संबंधों की उपेक्षा न करें। प्रेम संबंधों में सोच समझकर कदम उठाएं और किसी भी प्रकार की जल्दबाजी से बचें और सामाजिक प्रतिष्ठा के लिए भी आपको सचेत रहना है।
pandit जी, अगर वृष राशि वालों के लिए किसी तरह की स्वास्थ्य से जुड़ी परेशानी उन्हें आ रही है तो उसके लिए उन्हें क्या उपाय करना चाहिए?
जी, वृषभ राशि वालों के लिए दूध एवं चीनी का दान करना चाहिए और माता गायत्री की उपासना करें और नित्य गायत्री मंत्र की एक माला का जाप करें।
अब पंडित जी जानते हैं मिथुन राशि वालों के लिए इस सप्ताह कैसा रहने वाला है।
जी, मिथुन राशि के जो जातक हैं उनको यह सप्ताह शनि की ढैया के चलते इस सप्ताह आपको मानसिक एवं आर्थिक कष्ट झेलने पड़ सकते हैं। अपनी सेहत का भी विशेष ख्याल रखें। पेट संबंधी परेशानियां हो सकती हैं। आय के मुकाबले खर्च की अधिकता बनी रहेगी। प्रॉपर्टी एवं कंस्ट्रक्शन का कार्य करने वालों को कुछ एक समय चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है और अपने जीवन साथी से किसी बात को लेकर मतभेद भी हो सकता है। प्रेम संबंधों में कोई तीसरा व्यक्ति कड़वाहट घोलने का कार्य भी कर सकता है। आप अपने क्रोध पर नियंत्रण रखें और चीजों को विवाद से नहीं संवाद से सुलझाने का प्रयास करें।
पंडित जी, मिथुन राशि वालों को काम करने में अगर चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा तो उसके लिए उन्हें क्या उपाय करना चाहिए?
मिथुन राशि वालों को उपाय में बंदरों के लिए चना एवं गुड़ खिलाना चाहिए और हनुमान जी के मंदिर में प्रसाद के रूप में चढ़ाएं। इससे इनको शांति मिलेगी और एक पाठ नित्य प्रति बजरंग बाण का भी करें।
चलिए अब कर्क राशि का रुख कर लेते हैं और जानते हैं कर्क राशि के जातकों के लिए सप्ताह कैसा रहने वाला है।
जी, कर्क राशि के जातकों को इस सप्ताह अपने महत्वपूर्ण कार्यों की प्राथमिकता तय करनी होगी, अन्यथा आपको देरी से कदम उठाने के चलते अंतिम समय में सफलता आपके हाथ से छिटक कर जा सकती है। कार्यक्षेत्र में विरोधियों से सचेत रहना होगा। सप्ताह की शुरुआत में सुख सुविधाओं से जुड़ी चीजों पर जेब खर्च ज्यादा हो सकता है। कारोबार में धन निवेश करते समय शुभ चिंतकों की सलाह लेना ना भूलें। कार्यक्षेत्र में परिश्रम के बावजूद अपेक्षा के अनुरूप फल प्राप्त नहीं होंगे। प्रेम संबंध सामान्य ही रहेंगे। कठिन समय में जीवन साथी का पूरा साथ मिलेगा और मन को शांत रखने के लिए ध्यान और योग का सहारा लें।
बिल्कुल पंडित जी, अगर कर्क राशि के जातकों को घर में किसी तरह की परेशानी हो रही है, शांति बनाए रखने के लिए उन्हें क्या उपाय करना चाहिए?
जी, कर्क राशि वालों को भगवान शिव की उपासना करनी चाहिए और पूजा में भगवान शिव को बिलपत्र अवश्य ही चढ़ाना चाहिए। ओम नमः शिवाय इस मंत्र का एक माला जप तो निश्चित ही करना चाहिए।
चलिए पंडित जी सिंह राशि का रुख कर लेते हैं।
जी, तो सिंह राशि के जातकों के लिए यह सप्ताह सामान्य शुभदायक है। महत्वपूर्ण कार्यों को करते समय दूसरों के बहकावे में ना आए और अपने विवेक के अनुसार आप निर्णय लें। कोर्ट कचहरी से जुड़े मामलों में निर्णय आपके पक्ष में आ सकता है। मार्केट में फंसा हुआ पैसा निकल आने से कारोबारी राहत की सांस लेंगे। सत्ता पक्ष से जुड़े किसी प्रभावी व्यक्ति से मुलाकात होगी और भविष्य में लाभ की योजनाओं पर कार्य करने का अवसर भी मिलेगा। नई संपत्ति बनाने की दिशा में कोई बड़ा कदम उठा सकते हैं। प्रेम संबंधों में प्रगाढ़ता आएगी। परिजनों के साथ हंसी खुशी समय बिताने के अवसर भी प्राप्त होंगे।
पंडित जी, अगर सिंह राशि से जुड़े जातक जो बच्चे हैं उन्हें अगर पढ़ाई में किसी तरह की परेशानी हो रही है तो उसे उसके लिए उन्हें क्या उपाय करना चाहिए?
जी, तो सिंह राशि वाले जातकों के लिए किसी भी मंदिर में धार्मिक पुस्तकें दान करनी चाहिए और भगवान विष्णु की नित्य पूजा करें। पूजा में पीले फूल, पीले फल, केले आदि चढ़ाएं।
अब पंडित जी बताएंगे कन्या राशि वालों के लिए ये सप्ताह कैसा रहने वाला है।
जी, कन्या राशि के जो जातक हैं उनको आधी चोर साड़ी को धावे, आधी मिले न साड़ी पावे। नई परियोज नई योजनाओं की ओर भागते समय इस बात का पूरा ख्याल रखना होगा कि कहीं आपका मूल काम प्रभावित ना हो जाए, अन्यथा आपको बाद में पछताना पड़ सकता है। कार्यक्षेत्र में लापरवाही के चलते बॉस की डांट खानी पड़ सकती है। सप्ताह के उत्तरार्ध में पैतृक संपत्ति को लेकर परिजनों के साथ वाद विवाद भी हो सकता है। परिवार की आवश्यकताओं और अपेक्षाओं से दूर भागने की कोशिश ना करें, नहीं तो समस्याएं घटने की बजाय और भी ज़्यादा बढ़ जाएंगी। प्रेम संबंधों में ईमानदार रहें, जीवन साथी की भावनाओं की उपेक्षा ना करें।
बिल्कुल पंडित जी, अगर कन्या राशि राशि से जुड़े जातकों को परिवार या फिर कार्य क्षेत्र में किसी तरह की परेशानी है तो उसके लिए क्या उपाय करना चाहिए?
कन्या राशि के जातकों को गायों को हरा चारा खिलाना चाहिए और गणपति की साधना करनी चाहिए और पूजा के दौरान भगवान गणपति को दूर्वांकुर जरूर चढ़ाएं।
अब तुला राशि का रुख कर लेते हैं और जानते हैं ये सप्ताह उनके लिए कैसा रहने वाला है।
जी, तुला राशि वाले जातकों को इस सप्ताह लंबे समय से अटके हुए कार्यों में गति देखने को मिलेगी, लेकिन कार्य क्षेत्र में लोग आपके कार्य की सराहना भी करेंगे। इष्ट मित्रों का पूरा सहयोग भी मिलेगा। बेरोजगार लोगों को रोजगार के नए अवसर भी प्राप्त होंगे। घर के किसी बड़े फैसलों को लेते समय भाई बहनों का पूरा सहयोग मिलेगा। प्रोफेशन महिलाओं के लिए समय अनुकूल है। प्रेम संबंध विवाह में तब्दील भी हो सकता है। परिजन आपके संबंध को स्वीकार कर सकते हैं। सप्ताह के उत्तरार्ध में फाइनेंस, मार्केटिंग एवं कमीशन का कार्य करने वालों को कुछ एक चुनौतियों का सामना भी करना पड़ सकता है। मौसमी बीमारियों के प्रति आपको सचेत रहना चाहिए।
पंडित जी, तुला राशि के जो जातक हैं अगर उन्हें प्रेम संबंधों में किसी तरह की परेशानी आ रही है तो उसके लिए क्या उपाय करना चाहिए?
जी, तुला राशि के जातकों को चावल एवं चीनी का दान करना चाहिए और अपने कुल देवी की उपासना करें। ओम श्रीम श्रीयै नमः इस मंत्र का जाप भी कर सकते हैं।
पंडित जी, अब वृश्चिक राशि का रुख करेंगे।
जी, तो वृश्चिक राशि के जो जातक हैं उनको इस सप्ताह अपने परिश्रम एवं अनुभव की मदद से अपनी वर्तमान स्थिति को सुधारने में कामयाबी मिल सकती है।
सप्ताह के प्रारंभ में धार्मिक सामाजिक कार्यों में व्यस्तता रहेगी। घर में किसी प्रियजन के आने से खुशियों का माहौल बना रहेगा। व्यावसायिक एवं आर्थिक स्थिति में भी सुधार देखने को मिलेगा। परिचितों एवं समाज में आपका मान सम्मान भी बढ़ेगा। लोग आपके व्यवहार से प्रभावित होंगे और आपके निर्णय की सराहना करेंगे। लव पार्टनर के साथ बेहतर समय बिताने के अवसर भी मिलेंगे। दाम्पत्य जीवन में मधुरता बनी रहेगी।
अगर पंडित जी वृश्चिक राशि से जुड़े जो जातक हैं, अगर स्वास्थ्य को लेकर किसी तरह की उन्हें परेशानी हो रही है तो उसके लिए क्या उपाय करना चाहिए?
जी, उसके लिए उन्हें एक तांबे का कड़ा धारण करना चाहिए और हनुमान जी की उपासना करनी चाहिए। ओम हम हनुमते नमः, इस मंत्र का प्रतिदिन एक माला जप तो निश्चित ही करना चाहिए।
अब पंडित जी बताएंगे धनु राशि के जो जातक हैं उनके लिए सप्ताह कैसा रहने वाला है।
जी, धनु राशि के जातकों की इस सप्ताह पारिवारिक उलझनें धीरे धीरे कम होती नजर आएंगी। किसी वरिष्ठ की मदद से भूमि भवन संबंधित विवाद दूर होने से आप राहत की सांस लेंगे। हालांकि परिवार में किसी सदस्य की सेहत को लेकर मन चिंतित रहेगा, लेकिन आर्थिक संकट के चलते बहुत सी चीज़ों से आपको समझौता भी करना पड़ेगा। करियर और कारोबार में कुछ एक अड़चने भी आ सकती हैं। बेरोजगार लोगों को रोजगार के लिए अभी इंतजार करना पड़ेगा। प्रेम संबंधों में सोच समझकर कदम बढ़ाएं, अन्यथा स्वयं के साथ परिजनों की मान प्रतिष्ठा पर भी आंच आ सकती है। आपको वाहन सावधानी पूर्वक चलाने का योग है। चोट चपेट लगने की आशंका है।
पंडित जी धनु राशि के जो जातक हैं, अगर उनके जीवन में किसी भी तरह का विवाद चल रहा है तो उसके लिए उन्हें क्या उपाय करना चाहिए?
जी, धनु राशि के जातक को नित्य प्रति केसर का तिलक लगाना चाहिए और भगवान विष्णु का विष्णु सहस्त्रनाम स्तोत्र का पाठ करना चाहिए, उससे उनका कल्याण ही होगा।
अब पंडित जी मकर राशि का रुख कर लेते हैं।
जी, तो मकर राशि के जातकों को सप्ताह की शुरुआत में पारिवारिक विवाद एवं आर्थिक दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। कार्यक्षेत्र में अपने वरिष्ठ और कनिष्ठ दोनों को मिलकर चलने में फायदा रहेगा। इस बात का पूरा ख्याल रखें कि आपकी बात से ही बात बनेगी और आपकी ही बात से आपकी बात बिगड़ेगी, इसलिए भूल कर भी क्रोध ना करें और बोलते समय अपनी भाषा और लहजे पर पूरा नियंत्रण रखें। अमर्यादित भाषा का प्रयोग ना करें। सप्ताह के मध्य में लंबी अथवा छोटी दूरी की यात्रा भी हो सकती है। यात्रा के दौरान सेहत और सामान दोनों का विशेष ख्याल रखें। लव पार्टनर हो या फिर जीवन साथी, उसकी भावनाओं की उपेक्षा करने से आपको बचना चाहिए।
पंडित जी मकर राशि से जुड़े जातक जो युवा हैं, अगर वो रोजगार की तलाश में हैं तो उसके लिए उन्हें क्या उपाय करना चाहिए ताकि जल्द से जल्द उन्हें रोजगार मिल सके?
जी। जी, मकर राशि के जातकों को उपाय में पक्षियों को दाना डालना चाहिए नित्य प्रति। ओम सम शनैश्चराय नमः इस मंत्र का एक माला जाप रोज करना चाहिए।
अब पंडित जी कुंभ राशि का रुख कर लेते हैं और जानते हैं इनके लिए सप्ताह कैसा रहने वाला है।
जी, कुंभ राशि के जातकों के लिए यह सप्ताह मिश्रित फलदायक रहेगा। सप्ताह के प्रारंभ में कामकाज के सिलसिले में लंबी अथवा छोटी दूरी की यात्रा करनी पड़ सकती है। धार्मिक सामाजिक क्रियाकलापों में रुचि बढ़ेगी। इस सप्ताह आर्थिक लेन देन करते समय अत्यंत सावधानी बरतने की जरूरत है। किसी को धन उधार देने से बचें। कार्य योजना को पूरा करने से पहले उसे गुप्त रखें, अन्यथा विरोधी उसमें अड़ंगे लगा सकते हैं। संतान के भविष्य और जीवन साथी की सेहत को लेकर मन चिंतित रहेगा। परीक्षा प्रतियोगिता की तैयारी में जुटे छात्रों का मन भटक सकता है। प्रेम संबंधों में किसी भी प्रकार की गलतफहमी को न पनपने दें।
पंडित जी कुंभ राशि के जो जातक हैं, अगर आर्थिक तौर पर उन्हें किसी तरह की परेशानी हो रही है तो उसके लिए क्या उपाय करना चाहिए?
जी, कुंभ राशि के जातकों को हनुमान जी की उपासना करनी चाहिए और नित्य प्रति एक सुंदर कांड का पाठ करें।
अब पंडित जी मीन राशि का रुख कर लेते हैं।
जी, तो मीन राशि के जातकों के लिए यह सप्ताह बीते सप्ताह के मुकाबले यह सप्ताह आपके लिए ज़्यादा खुशियां और सफलता के अवसर लेकर आया है। सप्ताह के प्रारंभ में ही आपको करियर, कारोबार से जुड़ी शुभ सूचनाएं मिलेंगी। पैतृक संपत्ति की प्राप्ति में आ रही आ रही अड़चनें दूर होंगी। सत्ता पक्ष से लाभ के योग बनेंगे। राजनीति से जुड़े लोगों को अहम जिम्मेदारियां भी मिल सकती हैं। प्रोफेशनल महिलाओं के लिए समय अनुकूल है। सप्ताह के उत्तरार्ध में धार्मिक कार्य से जुड़ने का अवसर प्राप्त होगा। लव पार्टनर के साथ क्वालिटी टाइम बिताने का मौका मिलेगा। संतान पक्ष द्वारा बड़ी उपलब्धि हासिल करने पर परिवार में खुशियों का माहौल बना रहेगा।
पंडित जी मीन राशि के जो जातक हैं, अगर पारिवारिक कलह का उन्हें सामना करना पड़ रहा है तो उसके लिए क्या उपाय करना चाहिए?
जी, मीन राशि के जातकों को चंदन का टीका लगाना चाहिए और भगवान विष्णु की पूजा के साथ साथ ओम नमो नारायणाय इस मंत्र का यथाशक्ति जाप करना चाहिए। इससे उनको शांति मिलेगी, मानसिक कलेश में फायदा रहेगा। मंत्रार्थः सफला सन्तु सफला सन्तु मनोरथा शत्रूणां बुद्धिनाशाय मित्राणां मुद्यस्तवः। ओम नमः शिवाय। नमस्कार।
तो आज के भविष्यवाणी में फिलहाल के लिए इतना ही, लेकिन अगली बार फिर हाजिर होंगे एक नई भविष्यवाणी के साथ। उम्मीद है कि जो उपाय पंडित जी ने बताए और आपकी राशि से जुड़ी जो भी बातें पंडित जी ने बताई हैं वो सभी आपके लिए बहुत काम आएंगी और वो सभी उपाय आपको काम आएंगे और आपका ये आने वाला सप्ताह जो है वो पूरी तरह खुशी से बीतेगा। पंडित जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका।